नमस्कार, मैं मेघा और आप देख रहे हैं वी नेशन। सोशल मीडिया की बात करें तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो किसी को उठा के चांद पर बिठा सकता है तो वहीं किसी को फलक से जमीन पर ला सकता है। चाहे फिर वो कच्चा बादाम वाले अंकल हो, Ranu Mandal हो या फिर बचपन के प्यार वाला लड़का हो, इन सभी को सोशल मीडिया ने रातों रात स्टार बना दिया था। पर इन तीनों में एक बात कॉमन थी, वो ये कि ये तीनों अपने अलग तरीके के गाने के अंदाज से वायरल हुए थे। पर हाल ही में जो 19 साल के लड़के का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, वो किसी गाने को गाकर या डांस करके नहीं, बल्कि अपनी मेहनत की वजह से वायरल हुआ है। आपको बता दें, लड़के का नाम Pradeep Mehra है, जो कि उत्तराखंड का रहने वाला है। अब आप कहेंगे अजी इसमें क्या खास बात है, सुनिए तो सही। ये लड़का सेक्टर 16 में स्थित मैकडी में जॉब करता है। इसके बावजूद उसके सपने आर्मी में जाने के हैं। वे दिन रात मेहनत करते हैं और आर्मी में जाना चाहते हैं। इसके लिए वो अपनी जॉब की शिफ्ट ख़त्म करने के बाद ऑफिस यानी कि 16 में स्थित मैकडी से अपने घर दौड़ कर जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है। ऑफिस से प्रदीप के घर तक की दूरी 10 किलोमीटर है और वे ये दूरी भाग कर तय करते हैं। और उनका कहना है वो ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि उनको टाइम नहीं मिल पाता है आर्मी की तैयारी करने के लिए, तो इस बहाने उनकी तैयारी भी हो रही है और वे घर पहुंच जाते हैं। प्रदीप इंटरव्यू में बताते हैं ऐसा नहीं है कि रास्ते में चलते लोग उनको लिफ्ट के लिए नहीं पूछते, लोग कहते हैं कि आइए मैं आपको छोड़ देता हूं, पर प्रदीप बोलते हैं कि वे ऐसे ही जाना पसंद करते हैं क्योंकि यही मेहनत उनको सपने तक पहुंचाएगी। वैसे दुनिया भर के लोग उनका वीडियो देख रहे हैं और उनको उनके सपने तक पहुंचने के लिए गुड लक भी बोल रहे हैं, पर कुछ लोगों ने अगर वीडियो नहीं देखा हो तो देखिए ये वीडियो।
दौड़ते हुए क्यों जा रहे हो?
हैं?
दौड़ते हुए क्यों जा रहे हो?
दौड़ के जाता हूँ।
कहाँ से काम, कहाँ काम करते हो?
मैकडी में सेक्टर सोलह।
तो गाड़ी में छोड़ देता हूँ ना, गाड़ी में छोड़ देता हूँ।
है? ना ना ऐसे जाऊंगा ना यार, दौड़ करने का टाइम ही अभी मिलता है मुझे।
तो दौड़ क्यों रहे हो अभी?
आर्मी के लिए।
आर्मी के लिए?
आपको बता दें रातों रात प्रदीप इतने वायरल हो गए कि उनको उत्तराखंड से आर्मी का ऑफर भी आ गया है। तो वहीं उन्होंने बताया अपनी गरीबी के कारण वे मैकडी में काम करते हैं और उनकी मां की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, उनकी मां का इलाज भी कराया जा रहा है। प्रदीप का कहना है अगर उनकी मां सही हो जाती है तो उन्हें इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए। आपको बता दें प्रदीप का वीडियो बनाने वाले शख्स का नाम विनोद कापरी है, जो कि एक फिल्म मेकर हैं। ऐसे ही नहीं मिलते तमन्नाओं के शहर, दौड़ना पड़ता है सपनों को पाने के लिए। इस कोट को 19 साल का ये लड़का बखूबी साबित कर रहा है। दुनिया भर में लोग उनकी तारीफ कर रहे हैं और आशा है वो जल्द ही अपने सपनों को पालेंगे। इस वीडियो को देखने से यही सीखने को मिलता है कि जीवन में कठिनाइयां कितनी भी हों, पर अगर हौसले बुलंद हो तो कोई भी कैसे भी अपने सपनों को पा सकता है। खैर, प्रदीप के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
और उम्मीद करते हैं प्रदीप अपने इस वीडियो के जरिए तमाम लोगों को इंस्पिरेशन देंगे। उम्मीद है प्रदीप का ये वीडियो लाखों के दिलों में छाएगा और देश के युवा इस वीडियो से इंस्पायर होंगे और आगे बढ़ेंगे। फिलहाल आज की खबर में बस इतना ही। अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जाते जाते मेरा प्यार भरा नमस्कार।